हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है target classes with harish sir में। इस वीडियो में हम Physical education से रिलेटेड कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट 87 क्वेश्चंस देखेंगे जो एग्जाम्स के लिए बहुत उपयोगी होंगे। इसमें कई क्वेश्चंस आपको एक से दो बार भी मिल सकते हैं जो रिपीट हो गए होंगे, उससे आपका रिवीजन ही होगा, उससे कोई नुकसान नहीं होने वाला है। तो शुरुआत करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति का गठन कब हुआ था? हेडफोन लगा लीजिएगा, क्वेश्चन देखते जाइएगा, आंसर देखते जाइएगा, दो से तीन बार वीडियो को देख लीजिएगा, आंसर दिमाग में आपके फिट हो जाएँगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति का गठन कब हुआ था? तो इसका जो गठन हुआ था 1894, अठारह में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन ग्रीस में अपोलो था, तो ये मोस्ट कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, घाव भरने का देवता के साथ में रिलेट करेगा, बी ऑप्शन सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा आप सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, क्लासिकल एज का संबंध है, तो क्लासिकल एज का संबंध किससे होता है? स्पार्टा से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, पैन हेलेनिक उत्सव संबंधित है, यह किससे संबंधित है? तो यहां पे आपका एथेंस से रिलेट कर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, फाइव नंबर का क्वेश्चन है, भारत ने एशियाई खेलों में गोल्ड मेडल किस वर्ष में प्राप्त किया? तो गोल्ड मेडल जो प्राप्त किया था भारत ने उन्नीस सौ इक्यावन में प्राप्त किया था। एक मिनट, फोर्थ नंबर का डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स नंबर का, कौन से वर्ष में भारत ने पहली बार ओलंपिक खेलों में भाग लिया? ऑप्शन के अनुसार उत्तर आपको अटेम्प्ट करना है, ए के साथ में रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, 1948 वहां यहां पे सही हो जाएगा। पूर्व एथेंस काल में शारीरिक शिक्षक को किस नाम से जाना जाता है? तो पूर्व एथेंस काल में शारीरिक शिक्षक को ए ऑप्शन के साथ में रिलेट करेगा, ए उत्तर सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक आदर्श वाक्य में अल्टियस से तात्पर्य है, तो ये तात्पर्य आपका होता है यहाँ पे अधिक ऊंचा के साथ में, सी उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भगवान जीएस का संबंध है, तो भगवान जीएस का संबंध ओलंपिक खेल से रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, टेंथ नंबर, ओलंपिक के आयोजन से आता है, तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा, मुनाफा हो जाएगा, नौकरियां हो जाएगा, सम्मान, यानी डी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इलेवेंथ नंबर, भारतीय ओलंपिक ओलंपिक संघ को चुनते हैं, तो भारतीय ओलंपिक संघ को जो चुनते हैं इसमें आप लोग गलत ना करिएगा, भारतीय संघ भी रिलेट करेगा और राज्य ओलंपिक संघ भी हो जाएगा, सी ऑप्शन राइट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, पहला कॉमनवेल्थ खेल कब हुआ था? तो पहला कॉमनवेल्थ खेल हुआ था 1930। नेक्स्ट है आपका थर्टींथ नंबर, 1927 में ओलंपिक संघ का पहला भारतीय अध्यक्ष कौन बना?
तेरह नंबर सर दोराबजी टाटा के साथ में रिलेट करता है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। फोर्टीन्थ नंबर का क्वेश्चन है, निम्न में से किसने ओलंपिक आदर्श वाक्य दिया? तो हेनरी डिडॉन ने दिया है, ए ऑप्शन के साथ में रिलेट करेगा। नेक्स्ट है फिफ्टींथ, खेल जो प्राचीन समय में लॉर्ड अपोलो के समक्ष आयोजित किए गए थे उनको क्या बोला जाता था? पिथियन गेम से रिलेट करता है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। सिक्सटींथ नंबर, एशियाई खेलों में हॉकी कब शामिल की गई? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, 1958 टोक्यो रिलेट करता है, सी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। आईओए के कितने उपाध्यक्ष हैं? यहाँ पे आपका 12 दिया हुआ है आंसर में, जो बुक से आप पढ़ेंगे तो उसमें 12 दिया हुआ है, लेकिन अगर आप इसको सर्च करेंगे तो आपको एट्थ लोगों के नाम भी मिल जाएंगे। अगर आप आईओए की साइट पे जाते हैं तो 8 वहां पे दिया हुआ है, 8 के साथ में रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, एटीन्थ नंबर, प्रथम एशियाई खेलों में भारत का स्थान था, तो प्रथम एशियाई खेलों में भारत का द्वितीय स्थान से रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, हर देश के भीतर कौन सी संस्था ओलंपिक आंदोलन चलाती है? तो ये एनओसी हो जाएगा, यहाँ पे एनओसी के साथ में रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक के लिए पहला और मूल खेल कौन सा था? तो ओलंपिक के लिए पहला और मूल खेल था पावों की दौड़, ए ऑप्शन सही होता है। आईओए की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन के अनुसार 1927 सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से भारतीय कप्तान ने ओलंपिक के दौरान पहली बार विक्ट्री स्टैंड पर चढ़ाई की? तो ये जयपाल सिंह के साथ में रिलेट करता है, बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 23 नंबर का क्वेश्चन, ओलंपिक ध्वज में गोलों की संख्या कितनी होती है? तो 5 होती है। क्वेश्चन नंबर 24, किसी खेल को ओलंपिक में सम्मिलित होने के लिए कम से कम कितने देशों में खेला जाना चाहिए? तो ये कम से कम संख्या होनी चाहिए 25 देशों में खेला जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है 25 नंबर, आधुनिक ओलंपिक खेल में सर्वप्रथम ओलंपिक ध्वज का प्रयोग कब किया गया? तो इसका प्रयोग किया गया 1920 एंटवर्प, बी ऑप्शन राइट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 26 नंबर, माइलो जिसने प्राचीन ओलंपिक में रिकॉर्ड 6 बार भाग लिया खिलाड़ी था, ये किससे रिलेट करते हैं? कुश्ती से रिलेट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, एशियन खेल के जनक कौन थे? तो एशियन खेल के जनक यहाँ पे हो जाएगा ए ऑप्शन, गुरुदत्त सौंदी के साथ में रिलेट करेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, 28 नंबर है, भारतीय ओलंपिक संघ की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 1927 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 29, भारत में ओलंपिक आंदोलन किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? तो भारत में बात की जाए तो सर दोराब जी टाटा से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। निम्न में से कौन ओलंपिक खेल के पदक विजेताओं में सम्मिलित नहीं है? तो ये मिल्खा सिंह से रिलेटेड है, सी ऑप्शन। यहां से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। आधुनिक ओलंपिक खेलों के जनक कौन थे? तो आधुनिक ओलंपिक खेलों के जनक कुबर्टिन महोदय थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? तो ये चुनाव होता है आठ वर्षों के लिए। 33 नंबर के क्वेश्चन पर मूव करते हैं। ओलंपिक का सर्वाधिक आठ बार हॉकी का खिताब निम्न में से किस देश ने जीता है? तो ये जीता है भारत, रिलेट करता है ए ऑप्शन राइट आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। 34, भारत ने हॉकी का ओलंपिक स्वर्ण पदक अंतिम बार किस ओलंपिक में जीता है? तो ये अंतिम बार जो जीता है 1980 मास्को ओलंपिक से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ओलंपिक उद्घाटन के मार्च पास्ट के समय सबसे आगे कौन सा देश रहता है? तो सबसे आगे जो देश रहता है ग्रीस रहता है, डी ऑप्शन राइट आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। निम्न में से कौन ओलंपिक खेल समाप्त की घोषणा करता है? तो मोस्ट कंफ्यूजिंग क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। President of IOC, B option सही हो जाएगा। ध्यान रखिएगा 36 का बी उत्तर राइट आंसर होगा। वीडियो को एक से दो बार आप लोग रिपीट अवश्य कर लीजिएगा, अगर क्वेश्चन यहां से पूछा जाए तो आपका गलत ना होने पाए। निम्न में से किसे ओलंपिक खेलों की मेजबानी सौंपी जाती है? तो किसे सौंपी जाती है? शहर को, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक में सबसे पहले किस वर्ष भारत का राष्ट्रीय गान बजाया गया? तो ये आपका उत्तर होता है 1948। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ओलंपिक ध्वज में पांच छल्लों का संबंध है, तो पांच छल्लों का संबंध सी ऑप्शन से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। 40 नंबर, ऑपरेशन ओलंपिक का संबंध है, तो ये ऑपरेशन ओलंपिक जो रिलेट करता है ये सेना से रिलेट करता है। ध्यान रखिएगा 40 नंबर का डी ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 41 नंबर, ओलंपिक खेलों में ओलंपिक शुभंकर की प्रथा शुरू हुई, तो इसकी जो प्रथा शुरू हुई मैक्सिको 1968 से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ओलंपिक झंडे का रंग होता है, तो ओलंपिक झंडे का जो रंग होता है ये व्हाइट कलर होता है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। 43, अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय अवस्थित है, तो ये कहाँ स्थित है? स्विट्जरलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिया शहर विश्व के किस देश में स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछा गया है कई बार क्वेश्चन, तो ये ग्रीस के साथ में रिलेट करता है। क्वेश्चन नंबर 45।
अपोलो देवता के सम्मान में खेल खेले जाते थे, तो ये खेल होगा पिथियन खेल, यहाँ पे पिथियन हो जाएगा, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं 46 प्राचीन ओलंपिक खेलों में विजेता को क्या इनाम दिया जाता था? प्रैक्टिस सेट्स में भी हमने ये क्वेश्चन आपको प्रोवाइड किया है, सबका सही होना चाहिए, डी ऑप्शन राइट आंसर होता है। नेक्स्ट है प्रथम एशियाई खेल समारोह उन्नीस सौ इक्यावन का उद्घाटन किया गया था, तो उन्नीस सौ इक्यावन का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा, जो ये भारत के प्रथम क्या थे? राष्ट्रपति थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं 48 ओलंपिक गीत की रचना किस देश के निवासी ने की थी? तो इसकी रचना की थी ग्रीस देश के निवासी ने, सी उत्तर सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रमंडलीय खेलों का आरंभ कब हुआ? तो इसका जो आरंभ हुआ था 1930 से हुआ था। 50 नंबर के क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ओलंपिक का लक्ष्य है, वीडियो फास्ट है, आपका समय बचाने के लिए वीडियो फास्ट किया गया है, आप लोग इसको सुनते जाइएगा, क्वेश्चन देखते जाइएगा, आंसर आपको याद हो जाएंगे। यहाँ पे उत्तर हो जाएगा बी ऑप्शन सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं 51 नंबर का, ओलंपिक में भारत ने सर्वप्रथम फुटबॉल प्रतियोगिता में भाग लिया था, तो ये 51 जो होगा यहाँ पे 1948 से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक मिनट, 52 प्रथम एशियाई खेलों का आयोजन किस वर्ष हुआ था? तो प्रथम एशियाई खेलों का आयोजन नई दिल्ली में हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, सर्वप्रथम ओलंपिक खेल रद्द किए गए, विश्व युद्ध के कारण रद्द किए गए थे, ये कब रद्द हुए थे? 1916 रिलेट करेगा। 54 नंबर, भारत को एशियाई खेलों में पहली बार हॉकी में स्वर्ण पदक कब प्राप्त हुआ? कब प्राप्त हुआ था भारत को? 1966 से रिलेट करता है, डी उत्तर सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं 55, अभी तक एशियाई खेल किस शहर में आयोजित नहीं किए गए? ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका सही आंसर हो जाएगा कराची, बी ऑप्शन राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं 56, प्रथम एशियाई खेलों में भारत ने किस देश को हराकर फुटबॉल चैंपियनशिप जीती? तो यहाँ पे जो उत्तर होगा आपका ईरान को हराकर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं 57 नंबर का क्वेश्चन है, भारत को ओलंपिक में प्रथम स्वर्ण पदक कब मिला था? तो ये स्वर्ण पदक मिला था 1928, बी ऑप्शन राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं 58 नंबर है, पारंपरिक ओलंपिक झंडा सर्वप्रथम प्रयोग में कहां लिया गया? तो सर्वप्रथम इसका राइट आंसर जो होता है एंटवर्प 1920, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं 59 नंबर का क्वेश्चन है, सितंबर 2009 में राष्ट्रकुल खेलों से किस देश को निष्कासित किया गया था?
फिजी को निष्कासित किया गया था। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। 60 नंबर क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ओलंपिक खेलों में आखिरी बार ठोस स्वर्ण पदक किस वर्ष में दिए गए थे? तो ये किस वर्ष में दिए गए थे? 1912 डी उत्तर राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 61 नंबर का, राष्ट्रमंडल खेलों की एथलेटिक प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला है। Most important Krishna Punia right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है 62, ओलंपिया शहर विश्व के किस देश में स्थित है? एक से दो बार रिवीजन करिएगा, पहले बार में आपके एक से दो पाँच क्वेश्चन दस क्वेश्चन गलत हो सकते हैं। दो बार देखिएगा, तीसरी बार में आपके सत्तासी बटे सत्तासी नंबर आने चाहिए। इस क्वेश्चन का ग्रीस राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस वर्ष में सदस्य राष्ट्रों द्वारा ओलंपिक खेलों का बहिष्कार नहीं किया गया था? 63 ए ऑप्शन 1952 सही हो चाहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार के खेल मंत्रालय की लक्षित ओलंपिक पोडियम योजना निम्न में से किस वर्ष में आरंभ की गई? 64, तो यह आरंभ की गई 2014, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन ओलंपिक खेल के मुख्य जज किस अन्य के रूप में भी जाने जाते थे? तो पैंसठ नंबर ये जाने जाते थे हेलानोडिकस के रूप में, बी ऑप्शन सही होगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। 66 है, पहले राष्ट्रीय खेल का आयोजन किस शहर में किया गया था? तो यहाँ पे उत्तर हो जाएगा new Delhi, C option right हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, 67 नंबर का, एशियाड आंदोलन की कल्पना किसने की थी? तो इसकी जो कल्पना की थी प्रोफेसर जी डी शोंडी ने की थी, बी ऑप्शन सही होगा। एशियाड लिखा हुआ है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 68 नंबर का, आधुनिक ओलंपिक के जनक कुबर्टिन निवासी हैं। तो ये कहां से रिलेट करते हैं? अड़सठ नंबर फ्रांस से रिलेट करते हैं। उनहत्तर नंबर के क्वेश्चन है, ओलंपिक में ठोस स्वर्ण पदक आखिरी बार कब दिए गए थे? तो ये आखिरी बार जो प्रदान किए गए थे 1912 के साथ में रिलेट करेगा। नेक्स्ट है, विंटर ओलंपिक किस वर्ष शुरू किए गए थे? तो विंटर ओलंपिक जो शुरू किए गए थे 1924 से शुरू किए गए थे, डी ऑप्शन राइट आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, 71 है, पहले विशेष ओलंपिक की मेजबानी किस देश ने की? तो इसकी जो मेजबानी की थी अमेरिका देश ने की थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इससे रिलेटेड अभी एक क्वेश्चन मिलेगा। क्वेश्चन नंबर 72 है, ओलंपिक का प्रतीक किसने डिजाइन किया? तो ये कुबर्टिन महोदय ने डिजाइन किया था, ए उत्तर सही होगा। नेक्स्ट है, भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष कौन है? तो ये है नरेंद्र ध्रुव बत्रा, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नरेंद्र ध्रुव बत्रा होगा, यहाँ पे मिस्टेक है टाइपिंग में।
नेक्स्ट, शहर ओलंपिया कहाँ अवस्थित है? तो ये रिपीटेड है, यूनान से रिलेट करता है, सी ऑप्शन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 75 नंबर का, ओलंपिक ध्वज के पाँच अलग अलग रंगों के पाँच अंतः स्थापित छल्ले दर्शाते हैं। बताइए, दुनिया की एकता को दर्शाते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी ध्यान रखिएगा। इसके जो पाँच छल्ले हैं ये डब्ल्यू, अंग्रेजी के डब्ल्यू अक्षर को प्रदर्शित करते हैं। ये भी क्वेश्चन आपको कंप्लीट किया जा चुका है। क्वेश्चन नंबर 76, पहली भारतीय महिला ओलंपिक पदक विजेता हैं, तो ये हैं कर्णम मल्लेश्वरी, सी ऑप्शन सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 77 नंबर का, 2018 एशियाई खेलों का आयोजन डैश में किया गया था, तो इसका आयोजन इंडोनेशिया में किया गया था, ए ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 78 नंबर का, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इस क्वेश्चन का आंसर बहुत से बच्चों ने बताया कि सर बी होना चाहिए, लेकिन आयोग के द्वारा जो आंसर माना गया था बी ही माना गया था। लेकिन विशेष ओलंपिक में कौन प्रतिभागी होते हैं, वर्तमान के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए आंसर तो आपका ए और बी दोनों ऑप्शन हो जाते हैं, सी ऑप्शन यहाँ पे सही होता है। लेकिन इसके पहले जो एग्जाम हुआ तो वहां पे बी ऑप्शन को अटेम्प्ट किया गया था आयोग के द्वारा। वर्तमान के अनुसार सी उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, प्रथम एशियाई खेलों का आयोजन वर्ष डैश में हुआ, तो 79, तो इसका आयोजन जो हुआ था 1951 से रिलेट करता है। कई बार क्वेश्चन आप लोग कर चुके हैं। निम्न में से किसने ओलंपिक आदर्श वाक्य दिया, तो ये अभी आप लोगों ने पढ़ा है, हेनरी डिडॉन से रिलेट करता है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 81 नंबर, अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति की कार्यकारी बोर्ड बनाया गया, तो ये कब बनाया गया था, 1894 होगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, बुक में आपको 1921 दिया हुआ है, उसको सही करिएगा, गलत होगा वो। 82, एशियाड आंदोलन की कल्पना किसने की थी, तो एशियाड आंदोलन दो तीन बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन, ए के साथ में रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठोस स्वर्ण पदक ओलंपिक खेलों में आखिरी बार कब दिए गए थे, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, कोई बात नहीं, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 84 जकार्ता Asian games 2018 के समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक कौन थे, तो ये आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा रानी रामपाल रिलेट करेंगे, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने ओलंपिक खेलों में सर्वप्रथम किस वर्ष भाग लिया, एक क्वेश्चन आपने पढ़ा था वहां पे दूसरा था, लेकिन यहाँ पे आंसर आपका दूसरा, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग वहां पे आंसर था क्वेश्चन नंबर सिक्स था, हमको ध्यान है ये, क्योंकि कई बच्चों ने वहां पे डाला भी था कि सर इसका आंसर क्या होना चाहिए। यहाँ पे इसका सही आंसर हो जाएगा बी उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, किस ओलंपिक खेल में रिदमिक जिम्नास्टिक को शामिल किया गया था? तो 86, तो यहाँ पे होगा 1984 लॉस एंजल्स। 87 नंबर का क्वेश्चन है, निरंतर प्रगतिशील आदर्श वाक्य है, तो एशियाई खेलों का ये आदर्श वाक्य है। तो ये थे 87 क्वेश्चंस, जिसमें 4 से 5 6 क्वेश्चंस आपके कई बार रिपीट हो गए थे, कोई बात नहीं, लेकिन आपको 87 अपॉन 87 क्वेश्चन तैयार होने चाहिए नेक्स्ट टाइम जब आप रिवीजन करें। तो नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार। मेहनत आप लोग करते रहिएगा, पढ़ते रहिएगा, प्रैक्टिस सेट लगाते रहिएगा और साथ साथ में जो भी चैप्टर आपको टफ लगता है सिलेबस के अकॉर्डिंग उसको भी पढ़ते रहिएगा। सिलेबस से बाहर आप ना पढ़िएगा, जितना सिलेबस में दिया हुआ है सिर्फ और सिर्फ उसकी तैयारी करिएगा, उसी से पेपर आपका मिलेगा। जितना भी आपने अभी तक पढ़ा है पेपर सब उसी में से होगा, बस पेपर का लेबल चेंज होगा, क्वेश्चन पूछने का तरीका चेंज होगा। तो नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।